दोस्तों, अभी बिहार में काफ़ी अच्छी बहाली निकाली गई है जो कि पंचायत सचिव के पदों पर है। यह जो बहाली होती है भाई मेरे, सभी जिला के लिए एक बार नहीं आती है, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। बहुत सारे जिला में आती भी है, बहुत सारे जिला में आकर चली भी जाती है। तो ऐसे में बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट होते हैं जो अलग अलग जिला से इस video को देखते हैं, उनके द्वारा कमेंट भी आता है कि सर आप हमारे ज़िला का नहीं बताते हैं, या वो अपने ज़िला का नाम भी कमेंट करते हैं। तो इस video में हम आपको पूरी जानकारी बताएंगे कि अगर आप बिहार के किसी भी ज़िले से आ रहे हैं तो आप कैसे पता कर सकते हैं कि आपके ज़िला में ये बहाली आई है या नहीं आई है। देखिए, सभी ज़िला का चयन प्रक्रिया, क्वालिफिकेशन ये समान ही रहता है। यही है कि आपके ज़िला में जो आवेदन करने की तिथि कुछ और रहेगी, अन्य ज़िला में कुछ और रहेगी। योग्यता और जो भी पात्रता अर्हता है आवेदन करने की प्रक्रिया वो सामान्य होता है। तो आइए इस video में हम आपको पूरी जानकारी बताते हैं कि अगर आप बिहार के आप किसी भी ज़िले से आते हैं और आप भी पता करना चाहते हैं कि आपके पंचायत में या आपके ज़िला में जो पंचायत सचिव की बहाली चलाई जाती है वो आपके ज़िला में आई है या नहीं आई है। इसलिए इस video को आप अंत तक देखिएगा, हम आपको पूरी जानकारी क्लियर कर देंगे जिससे आपको कहीं भी परेशानी के सामना करना नहीं पड़ेगा। इस video को लाइक शेयर जरूर करेंगे और चाहते हैं लगातार इस प्रकार की अपडेट आप तक मिलती रहे तो चैनल को Subscribe जरूर करेंगे ताकि आने वाली सारी अपडेट की जानकारी आपको मिल पाएगी। फिलहाल ये जो बहाली निकाली गई है ये अभी नोटिफिकेशन कार्यालय सहायक निर्देशक भूमि संरक्षण जो बांका है वहां से निकाली गई है। ये जो आपकी बहाली होगी, यह जो आपकी बहाली होगी WDC pmksy 2.0 कृषि भवन परिसर बाबू टोला बांका के तरफ से निकाला गया है। इसका पूरा नाम क्या होता है तो समझिए, इसका पूरा नाम प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना जल छाजन विकास इनको मिशन के रूप में ये चलाई जाती है, जिसके तहत जल छाजन समिति के सचिव पदों पर यह जो बहाली है वो निकाली जाती है। इसमें आपको मासिक सैलरी मिलती है। अगर आप इसमें चयन हो जाता है, आपका चयनित अगर आप हो जाते हैं तो पाँच हज़ार रुपये इसमें आपको जो है हर मंथ आपको मिलता है। इसमें काम कोई आपको ज़्यादा करने की ज़रूरत भी नहीं होती है, आप घर पर रहकर भी इसको काम को पूरा कर सकते हैं और पाँच हज़ार रुपये आप कमा सकते हैं। अगर आप एक बेरोजगार युवा है, पढ़े लिखे हैं और आपको नौकरी चाहिए तो आप एक बार ज़रूर इसके लिए ट्राई करें। हम आपको पूरी जानकारी भी बताएंगे आप अपने ज़िला को कैसे चेक करेंगे। पहले सभी डिटेल को समझ लीजिए, फिर सभी ज़िला का हम आपको चेक करना आपको बता देंगे, जहां से आप आसानी से अपने ज़िला का पता कर लीजिएगा। अब इसमें आप कहेंगे कि इसमें किस प्रकार चयन प्रक्रिया होता है तो उसकी भी जानकारी देंगे। देखिए, इसके लिए बताया गया है कि जो भी योग्य उम्मीदवार है उससे विहित प्रपत्र में आवेदन आमंत्रित किए जाते हैं। मतलब सीधा होता है कि ये जो बहाली है ऑफलाइन माध्यम से होती है। देखिए, आवेदन ऑफलाइन जब होगा तो आवेदन जमा आपको करना होगा या आवेदन आपको भेजना होगा, तो इसके लिए एक तिथि निर्धारित होती है, सभी जिला के लिए अलग अलग है। फिलहाल ये जो बांका जिला से है तो इसमें आपकी जो तिथि है ये 5 जुलाई 2023 से शुरू हो रही है और 12 जुलाई 2023।
तक चलेगी। उसके बाद देखिए आपकी जो काउंसलिंग की तिथि है वो बताई गई। इस बीच जितने भी आवेदक आवेदन करेंगे उन तमाम कैंडिडेट का काउंसलिंग प्रक्रिया होगी, जिसमें आपकी क्वालिफिकेशन की जांच होगी। उसमें पाया जाएगा जिन बच्चों का अच्छा मार्क्स होगा उसका मेधा सूची भी आएगा। तो काउंसलिंग पहले 17 जुलाई से 20 जुलाई तक चलेगी, फिर आपका जो है प्रोविजनल मेधा सूची जारी होगी जो आपकी 24 जुलाई 2023 की होगी। इसे आप चेक करेंगे, इसमें कोई आपकी गलती है, डिटेल को अगर गलत है तो उसको आप दावा कर सकते हैं, जो कि 25 जुलाई से 27 जुलाई तक होगी। और फाइनल आपकी मेधा सूची का जो प्रकाशन है वो 1 अगस्त 2023 को जारी कर दिया जाएगा, जिसमें जो कैंडिडेट शॉर्टलिस्टेड होंगे उनको ये जॉब पक्का समझा जाएगा। अब समझिए इसके लिए पात्रता क्या होती है। तो देखिए इसके लिए पात्रता रखी जाती है, पहले ग्रेजुएशन आपकी होनी चाहिए। तो यहाँ पर जो कैंडिडेट बीकॉम किए होंगे तो प्राथमिकता जो है बीकॉम वाले कैंडिडेट को पहले दिया जाता है। अगर बीकॉम नहीं भी है, बीएससी बीए किए हैं तो आप आवेदन कर सकते हैं। अगर कोई बीकॉम वाले आ जाते हैं तो पहले उनको चयन कर दिया जाएगा, मेरिट लिस्ट में नाम आ जाएगी। अगर कोई कैंडिडेट बीए बीएससी बीकॉम भी नहीं किए हैं, आई कम आईएससी या आईए किए हुए, मतलब इंटर किए हुए, तो वैसे कैंडिडेट को भी यहाँ पर मौका मिलेगा। लेकिन जो पहले स्नातक किए होंगे बीकॉम में तो पहले प्राथमिकता उनको होगा, वैसे कैंडिडेट नहीं पाए जाने पर इंटर वालों को भी यहाँ पर आपको मौका दिया जाएगा। यहाँ पर बताया गया कि चयन प्रक्रिया में किसी भी वर्ग विशेष का जो है प्राथमिकता देय नहीं होगा, मतलब किसी भी वर्ग के लिए कोई छूट नहीं होगा। मेरिट जो बनेगी एकदम जो क्वालिफिकेशन आपकी होगी जिस बेस पर ही आपकी बनाई जाएगी। इसके लिए आवेदन करने वाले जो आवेदक होंगे भारत के नागरिक होने चाहिए और उनका आयु जो है 18 वर्ष से लेकर 40 वर्ष के बीच होगी, जो कि आपकी विज्ञापन जो जारी हुई है उस तिथि से ये काउंट किया जाएगा। हमने पहले भी क्लियर किया कि ये जो बहाली है जिला और पंचायत स्तर की होती है, तो यहाँ पर बता दिया गया कि अभ्यर्थी को संबंधित जल छाजन पोषक क्षेत्र का स्थायी निवासी होना अनिवार्य है। मतलब जिस पंचायत जिस जिले की ये बहाली है उस पंचायत उस जिले के कैंडिडेट ही आवेदन करेंगे, जिसके लिए आपको जो है सक्षम पदाधिकारी द्वारा जो जारी किया जाता है आपका आवासीय प्रमाण पत्र, उसको भी प्रस्तुत करना होगा, जो छः महीने के अंदर की होनी चाहिए, जिसमें आपका वार्ड नंबर, आपका ग्राम पंचायत ये जरूर अंकित होगा, जिससे आपको पहचाना जा सके कि आप उस वार्ड का है, उस ग्राम पंचायत का है। और इस बहाली में क्लियर कर दिया गया है कि सभी तरह के जो जनप्रतिनिधि है, मुखिया, वार्ड पार्षद, पंचायत समिति चाहिए आप सदस्य, ऐसे जो भी होंगे उनका कोई भी रिश्तेदार, जैसे उनके माँ हो गए, पिता हो गया, बेटा, पत्नी, पुत्र, बहू, ये सब जो भी है, इतने सारे इनके रिश्तेदार है, ये सब आवेदन नहीं कर सकते हैं। साथ ही साथ कोई अगर सरकारी जॉब में है, प्राइवेट जॉब में है, तो वैसे कैंडिडेट भी नहीं कर सकते, उनके परिवार के लोग भी इसके लिए आवेदन नहीं कर सकते हैं। अब समझिए इसके लिए तो चयन कैसे किया जाएगा। तो चयन की जो प्रक्रिया होती है इस बहाली के लिए, तो इसके लिए देखिए आपके ग्राम पंचायत में एक सभा लगाया जाता है, जिसे आम सभा के नाम से आप जानते होंगे। इसके लिए उसके आधार पर जैसे जितने भी कैंडिडेट इसके लिए आवेदन करते हैं उन सबका एक मे, मेगा सूची तैयार होता है, जिसमें आपकी नंबर देखी जाती है, क्वालिफिकेशन देखी जाती है और उसमें विचार जो विमर्श है वो किया जाता है। जितने भी जनप्रतिनिधि होते हैं, इनकी जो भी अधिकारी होते हैं, उनके द्वारा ये चयन किया जाता है। तो इसमें अगर आप चयनित हो जाते हैं तो पाँच हज़ार रुपये आपको दिए जाएंगे, जो कि आपकी आ, ये मासिक वेतन के रूप में ये काउंट होंगे। तो यहाँ पर आपको समझना होगा कि ये जो बहाली है किस पंचायत, किस वार्ड और किस प्रखंड के लिए है, वो आप यहाँ पर नीचे आकर देख पाएंगे। जैसे ये प्रोजेक्ट का नाम आप देखेंगे बांका WDC है और यहाँ पर आपको जो प्रखंड का नाम है, पंचायत का नाम है और इसके लिए जो जल छाजन समिति का नाम है वो देखने को मिलेगा। पोषक क्षेत्र के जो ग्राम है उसका नाम मिलेगा और यहाँ पर देखेंगे सचिव पद की जो संख्या है वो आपको देखने को मिलता है। और साथ ही साथ आपके जो ग्राम पंचायत में ये सभा जो लगाई जाएगी वो कब लगाई जाएगी, उसका समय और तिथि दोनों निर्धारण है, तो यहाँ पर आप देख पाएंगे। तो इस ग्राम पंचायत से अगर आप आते हैं, वार्ड से आते हैं, तो आप इसके लिए आवेदन कैसे करेंगे समझिए। आवेदन करने के लिए यहाँ पर आपको बताया गया है, यहाँ पर देखिए आवेदन विहित प्रपत्र में आवेदक जो है आप कार्यालय सहायक निर्देशक जो है भूमि संरक्षण बांका WDC PMKSY 2.0 कृषि भवन परिसर बाबू टोला बांका, ये जो पिन कोड है, इस कार्यालय में आपको जाना होगा और उस कार्यालय से ही फॉर्म को आपको प्राप्त करना होगा। फॉर्म को प्राप्त करने के बाद आपको उस फॉर्म को उसी कार्यालय में जमा करना होगा और उस कार्यालय में ही फॉर्म को आप चाहे तो आप ले आते हैं, जमा करने की आपकी इच्छा नहीं है तो आप निबंधित डाक के माध्यम से इसको भेज सकते हैं। उस फॉर्म में आपको पता चलेगा कि इसमें क्या क्या आपको लगानी है। देखिए लगाना क्या होगा हम आपको क्लियर कर देते हैं, हालांकि उस फॉर्म में आपको मेंशन हो जाएगी। तो यहाँ पर आपकी जो होगी आधार कार्ड होगी, आपकी शैक्षणिक योग्यता जो भी होगी वो होगी, आपकी आवासीय प्रमाण पत्र होगी, उसके अलावा अन्य जो भी दस्तावेज होगी उन सबको अटैच कर कर फॉर्म को आप जमा करेंगे। तो ये प्रक्रिया होती है इस बहाली के लिए। अगर बिहार के आप किसी भी जिले से आते हैं और आप चेक करना चाहते हैं कि आपके जिले में इस प्रकार की बहाली चल रही है या नहीं चल रही है, तो इससे कैसे चेक करेंगे। इसके चेक करने का डायरेक्ट लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप इस Website पे आएंगे, यहाँ पर सबसे पहले सर्च ऑन में आपको क्या करना है, एक ऑप्शन डिपार्टमेंट का मिलेगा जिसको आपको चुन लेना है। और डिपार्टमेंट चुनने के बाद सबसे पहले आपको डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है कि किस जिले की आप ये बहाली चेक करना चाहते हैं। जैसे हमने बात किया कि अभी जो है बांका में ये बहाली आई है, तो बांका को हम यहाँ पर चुने हैं और यहाँ पर बताया गया कि आप डिपार्टमेंट बताइए। तो ये जो बहाली होती है एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट की तरफ से होती है, तो यहाँ पर ऊपर में ही हर जिला का आपको मिल जाएगा एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट जिसको चुनना है। और यहाँ पर सर्च वाले विकल्प पर क्लिक करेंगे तो देखेंगे ये जो नोटिफिकेशन आपके जिला में अगर आई होगी, जैसे बांका में 1 जुलाई 2023।
को नोटिफिकेशन रिलीज की गई है तो देखने को मिल रहा है। और इसका डिटेल नोटिफिकेशन आप यहां से क्लिक कर कर डाउनलोड कर सकते हैं। एक पब्लिक मैटर है जिसको भी आप यहां पर क्लिक करेंगे तो ये डाउनलोड हो जाएगा और यहां से इसको ओपन करेंगे तो जो अभी हमने आपको दिखाया है यही नोटिफिकेशन है, जहां से हमने आपको सभी जानकारी को बताया। चाहे जो भी हमारे जैसे यूट्यूबर है जो आपको इस प्रकार की बहाली की जानकारी देती है वो इसी प्रकार वो उनकी जानकारी होती है, वो चेक करते रहते हैं। आप भी चेक करिए। जैसे अगर मान लीजिए आप इस जिला से नहीं आते हैं, आपकी जिला है भागलपुर हो चुका है, दरभंगा हो चुका है, तो यहाँ से क्या करें, पहले डिपार्टमेंट चुने, फिर आप अपना जिला में जो जिला से आप आ रहे हैं उसको चुने और यहाँ से क्या करें, डिपार्टमेंट में एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट को चुने और सर्च पे क्लिक करें और देखें हाल में इस प्रकार के कोई नोटिफिकेशन आई है या नहीं आई है। अगर मान लीजिए जून जुलाई में कोई नोटिफिकेशन आपको दिखता है तो यहाँ से इसको पहले डाउनलोड कर लीजिए और चेक करिए ये नोटिफिकेशन किसके लिए निकाला गया। तो यहाँ पर इस प्रकार आपको देखने को मिलता है। जैसे ये जो प्रतियोगिता के लिए नोटिफिकेशन इस जिला में आई थी तो यहाँ पर देखने को मिलता है। तो ये प्रक्रिया होती है, आप सभी जिला का नाम मिलता है, इसको जाकर खुद चेकआउट करिए, क्योंकि सभी जिला का देखना जो है हमारे लिए संभव भी नहीं होता है, क्योंकि और रेडी जो है कई सारे वर्क होते हैं, उन सबकी जानकारी देना होता है। तो आप खुद से भी चेक कर सकते हैं और बहाली की सारी प्रक्रिया हमने बताया, सेम प्रोसेस से आपकी बहाली हर जिला में चलती है, तो इसकी पूरी जानकारी आप खुद से भी चेकआउट कर सकते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आया होगा तो इसे एक लाइक करेंगे और एक प्यारा सा कमेंट जरूर करेंगे, और अगर ये वीडियो आपको पसंद भी आया हो तो इसे अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर कर देंगे। धन्यवाद।